हेलो केट्स वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल केट्स लाणिंग आप सब का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है मैं आशा करते हूं कि आप सभी स्वार्ज दोंगे चलिए आज हम करेंगे डियोई दुवारा दी गई वॉक्षिट जिसकी डेट है आज की वॉक्षिट है हमारी इंग्लिश वॉक्षिट जो क्लास पाई के लिए है यहां पर लिखेंगे ए बी सी जो भी आपका श्रक्शनों लिख लीजेगा यह वॉक्षिट आपकी टेक्सबुक मैरी कॉल से लिख गई है यूनिट 3 माय शैडो पेज नमबर 42 से 43 की है यहां पर student अपना नाम लिखेंगे यहां पर अपनी class teacher का नाम लिखेंगे तो चलिए बच्चो वक्षिट शुरू करते है हम Good morning student, good morning बच्चो, good morning बच्चो I hope all of you are in the best of your health मैं आशा करते है कि आप सभी स्वरस्त होंगे Look at the picture given below and read aloud the word Did you notice that a and an has been used before each word बच्चो हमें कुछ picture दी गई जिसे हमें जोर जोर से पढ़ना है word दी गए है पर आपने notice किया गया है कि इस picture में a और an लगाए गए हैं words के पहले नोटिस किया है देखे देखे पहली picture में क्या दिया गया a girl an elephant an umbrella a ball an ice cream बच्चो यहाँ पर देखे पहले ए लगा है a girl an elephant an umbrella a ball an ice cream यहाँ पर लगे हुए हैं देखे बच्चो आपने यह notice किया ही होगा तो चलिए देखते हैं क्या है we use an before noun that has bubble sound example ice cream and umbrella बच्चो जो an use होता है वो noun form में होता है पर किस में होता है बबल sound में यह बबल होता है हमारे कौन कौन से बबल है बच्चो देखे हमारे पांच बबल है e-a-i-o-u यह हमारे वबल है e-i-o-u e-a-i-o-u we use a before the noun that has a consonant sound example ball and goal there there are five verbals and twenty-one consonants in English alphabet हमारे आपको बताई दिया था verbals कौन कौन से है और हमारे twenty-one consonant है alphabet में चलिए आगे बढ़ दे है बच्चो पार्ट ए देखते है पार्ट ए student now look at the picture given below carefully and write a a or an before the noun accordingly take helps from your teachers आपको बच्चो यह पिच्चर को ध्यान से देखना है carefully उसमें a और an का प्रयोग करना noun के हिसाब से चलिए हम करते हैं यह देखिए बच्चो फर्स पिच्चर किसकी दी हुई है igloo तो igloo में क्या लगेगा बच्चो यह क्या है हमारा wobble wobble में क्या लगता है an तो यहाँ पर an igloo और यह यह दूसरी वाली पिच्चर के है balloon तो balloon में क्या लगेगा a balloon क्योंकि यह consonant है और यह है ship तो इसमें आएगा a ship यह है owl owl में क्या लगेगा बच्चो यह wobble sound है देखिए starting word o है तो यहाँ पर an owl और यह एक boy है तो क्या लगेगा a boy यह aeroplane है तो क्या लगेगा an aeroplane यहाँ पर यह देखिए किसका पिच्चर बना बच्चो eagle का यहाँ पर आएगा an eagle और यह table है तो क्या लगेगा बच्चो a table और यह policeman का है तो policeman क्या है और पॉलिसमेन और ये देखें ये लास वाली पिच्चर दी गई जिराफ की जिराफ का क्या हैगा और जिराफ तो बच्चो यहाँ पर हमारे वाबल कितने हैं इसमें एक दो तीन चार चार हमारे जो हैं वो वाबल हैं और सब कॉंसोनन हैं जैसे एन इगनू इसमें क्या दूसरे वाले में और बलून और शिप एन आउड और बॉय एन एरोपलेन और एन इगल और टेबल और पोलिसमेन और जिराफ चली बच्चो आगे बढ़ते हैं आिवाले में और बहले जागा gema झागे डभ़ते हैं व्यृड अगों झागे। तूच्ग आपे जाए लूड खिवाप कि व्यृ त और ऺगए लुशन अगे लूड? are talking about imagine and create their dialogues say them out loud and write them in your notebook you may take the help of your elders too बच्चो यहां पर right hand side पर picture दी गई है आपको इसमें बताना है कि यह ladies और यह बच्चे आपस में क्या बाते कर रहे हैं इनको इनके dialogues को imagine करके create करके अपनी textbook में लिखना है और इस dialogue को जोड जो से बोलना है अगर आपको नहीं आ रहा तो घर में किसी बड़े की साइथा से ले सकते हैं इसे आपकी मदद करेंगे वो और अभी भावकों के लिए सुझाओ है कि अपने बच्चों को consonant और वबल से शुरू होने वाले शब्दों का चित्र शब्दकोश बनाने के लिए प्रोसाइद करें बच्चों को पताएं consonant कौन कौन से होते हैं वोबल कौन कौन से होते हैं और उन्हें शब्दकोश बनाने के लिए कहिए आज का COVID मेसेज है जब भी बाहर निकले दो गस की दूरी बना के निकले कौन का हराना है तो दो गस की दूरी बनाना है उमीद करते हूं कि आपको मेरी वोक्षिट पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक करें शेर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती ने मेरी अगली वीडियो की तब तक अपना ध्यान लगके सुरक्षित रहे सेफ ने बाई बाई बच्चो